नमस्कार दोस्तो आई टी आई क्लासेस में आप सभी का स्वागत है आज हम आपको बताने जा रहे हैं किस तरीके से आप पतल बनाने वाली मसीन लगा कर आप लाखर उपया घर बैठे कमा सकते हैं तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि पतल बनाने वाले मसीन आप कैसे लिजिएगा और किस तरीके से आप पतल को बनाईएगा हम पूरी जान कानी देंगे देखते रहेगा वीडियो को लाज तक तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले हम पलास्टिक और पेपर को एक गोंद के जरिये हम दोनों को चपका कर एक मसीन के जरिये रोल बना लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से रोल बनाया जा रहा है इस मसीन पर रोल बनने के बाद हम अगले मसीन पर ले जाएंगे जहां पर इस रोल से पतल बनाया जाएगा पतल बनाने का तरीका बिल्कुल ही सरल होता है आप इसे घर के ओरतों से भी बनवा सकते हैं जो कि घर में बैठे बैठे इसको बना सकती है यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पतल बनाए जा रही है यहां पर एक बार सेटिंग करने के बाद आपको कुछ भी करने का ज़रुत नहीं होता है आप यहां पर सिर्फ बैठे बैठे आप सिर्फ पतल गिन सकते हैं यह सिंगल डाइक की मसीन है और इसमें एक बार में कम से कम चार से पांच पतल बनता है यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर चार रोल लगा हुआ है यहां पर इस तरीके से बिलकुल ही सळैके से यह पतल बनासकते हैं यह सिंगल डाई की मसीन है हम आपको डबल डाई की भी मसीन आपको दिखाएंगे यहाँ पर देखें यहाँ पर सिर्फ एक बाद सेटिंग करने के बाद यह अपने आप ही कारती रहती है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो डाईों का मसीन है दोनों डाई एक ही मोटर द्वारा संचालित हो रही है दो डाई की मसीन होने का एक और भी फायदा है कि दोनों डाई में आप अलग अलग पतल का डाई आप लगा सकते हैं इस तरीके के मसीन आप अपने घर पे लगा सकते हैं और बहुत कमी पुजे में आप लाखों रुप्या कमा सकते हैं इस मसीन का एक और ही फायदा है कि ये आपको घर के महिलावर भी अराम से चला सकती है और इसका रख रखाओ बिल्कुल ही कमा खरचाता है इस मसीन में एक 1HP का मोटर होता है और दो हीटर होती है और एक ब्लोर लगा हुआ रहता है इस तरीके के और भी कई मसीन के बारे में आपको जनकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के लाइक जरूर कीजिएगा फिर हम आपके पास आँगे किसी और मसीन के बारे में जनकारी लेकर तब तक के लिए धन्यवाद झाल